अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा भेजे गए पृथ्वी के तस्वीर से हम यह जानते हैं कि पृथ्वी गोल है, लेकिन वास्तव में पृथ्वी गोलाकार नहीं है। इसके लिए हम ग्लोब की सहायता लेते हैं। अब ये ग्लोब होता क्या है? तो ग्लोब पृथ्वी का क्या है? एक नमूना है। जैसे कि हम पृथ्वी को प्रत्यक्ष रूप से नहीं देख सकते, है ना? इसके लिए हम किसका उपयोग करते हैं? ग्लोब का उपयोग करते हैं। ग्लोब विभिन्न आकार या प्रकार के हो सकते हैं। जैसे कि बड़े ग्लोब भी होते हैं जिनको हम आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं ले जा सकते। कुछ पॉकेट में रखने योग्य ग्लोब होते हैं तथा गुब्बारे जैसे ग्लोब भी होते हैं जिनमें हम हवा भर आ, भर के आ, समझ सकते हैं, है ना? और एक स्थान से दूसरे स्थान आसानी से ले ले जा सकते हैं। ग्लोब जो होते हैं वो स्थिर नहीं होते हैं। इसे हम क्या कर सकते हैं? अपने अनुसार घुमा सकते हैं। जैसे कि कुम्हार का पहिया देखे हो या लट्टू देखे हो, है ना? वो क्या होते हैं, जब घुमाते हैं तो वो आ, क्या हो घूमने लग जाते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से ये ग्लोब भी होते हैं। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, एक सुई ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थित होती है और इसे ही अक्ष कहा जाता है। जैसे कि हम क्या करते हैं, अगर एक बड़ा सा गेंद लेते हैं, उसमें सलाई या जो स्वेटर बुनने वाली जो सलाई रहती है उसको दोनों साइड क्या कर देते हैं, आर पार निकाल देते हैं, है ना? तो वो क्या होगा, उसका अक्ष होगा। जैसे कि आपको चित्र में दिख रहा है, जो पृथ्वी जो ग्लोब है हमारा क्या होता है, ऊपर से नीचे की ओर एक सुई जैसी संरचना से क्या है, घुसा हुआ है और इन्हीं को हम क्या कहेंगे, उसका अक्ष कहते हैं। पर ग्लोब पर वे दो बिंदु जिनसे ये होकर गुजरती है, ऊपर साइड को उत्तरी ध्रुव और नीचे को हम क्या कहते हैं, दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। ग्लोब को इस सुई के चारों ओर, है ना, पृथ्वी की भांति ही हम क्या कर सकते हैं, पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। जिस प्रकार से हमारी पृथ्वी किस ओर गति करती है, पूर्व सॉरी पश्चिम से पूर्व की ओर, और जो तारे होते हैं वो जस्ट इसके अपोजिट पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, ग्लोब को पश्चिम से पूर्व की ओर घुमा सकते हैं।
पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती, यह सिर्फ समझाने के लिए बताया गया है। और यह अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है, जो एक काल्पनिक रेखा है। यह एक अन्य काल्पनिक रेखा भी जो ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है। जैसा कि आप लोग को बीचों बीच क्या दिखाई दे रहा है, एक लकीर दिखाई दे रहा है। इसको हम भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा कहते हैं। भूमध्य रेखा जैसे कि आप देखे हैं बीचों बीच है, है ना, उसको भूमध्य रेखा कहते हैं। उसी प्रकार से उत्तरी ध्रुव, ठीक है, जस्ट भूमध्य रेखा के ऊपर एक रेखा पाई जाती है, वो उसको हम क्या कहेंगे, कर्क रेखा कहेंगे, जो उत्तरी ध्रुव की ओर होगा, ठीक है। उसी प्रकार से दक्षिणी ध्रुव में भूमध्य रेखा के जस्ट नीचे में जो रेखा पाई जाएगी उसको हम क्या कहेंगे, मकर रेखा कहेंगे। आप यहाँ चित्र में देख रहे होंगे कि पृथ्वी में क्या है, कुछ इस प्रकार से गोल नुमा क्या दिखाई दे रही है, रेखाएं दिखाई दे रही है, ठीक है। इसी को हम क्या कहेंगे, अक्षांश रेखाएं कहेंगे। विषुवत जो रेखाओं वृत्त के ध्रुवों तक स्थित सभी समांतर वृत्तों को ही हम क्या कहेंगे, अक्षांश रेखाएं। अक्षांशों को अंश से मापा जाता है, जैसा कि आपको दिख रहा है, ठीक है। उत्तर की ओर 90 अंश का और दक्षिण की ओर भी 90 अंश का। इस प्रकार से हम अपने स्थान पर ध्रुव तारे का कोण मापकर हम क्या कर सकते हैं, अपने स्थान का अक्षांश जान सकते हैं। उसी प्रकार से देशांतर रेखाएं उसे कहते हैं। जिस प्रकार आपको दिख रही है वे रेखाएं जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को आपस में मिल जाती हैं, है ना। उत्तर से दक्षिण की ओर आपको एक लकीर दिखाई दे रही है, यही रेखाएं क्या कहलाती है, देशांतर रेखाएं कहलाती हैं। और इसका माप क्या होगा, 360 अंश का होगा और एक बटे चार यानी नब्बे अंश। और इसी प्रकार से नब्बे अंश में उत्तरी अक्षांश और जो क्या कर दर्शाता है, उत्तरी ध्रुव को दर्शाता है, और नब्बे अंश दक्षिणी अक्षांश जो दक्षिण ध्रुव को दर्शाता है।
इसी प्रकार हम अक्षांश और देशांतर रेखाओं को इन चित्रों के माध्यम से समझ सकते हैं। इसी प्रकार से हम महत्वपूर्ण अक्षांश एवं ताप कटिबंध को इस चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। जैसे देख रहे हैं विषुवत जो वृत्त है वो ज़ीरो अंश का होता है, उत्तरी ध्रुव नब्बे अंश उत्तर में और दक्षिण ध्रुव में नब्बे अंश दक्षिण में, दिख रहा है। इसी प्रकार से चार अतिरिक्त अक्षांश समानांतर रेखाएँ भी हैं। जैसे कि आपको चित्र में उत्तरी साइड में दिख रहा होगा, उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा जो होती है वो तेईस एक बटे दो अंश उत्तर में होता है और दक्षिणी गोलार्ध में भी जो मकर रेखा होती है वो भी तेईस एक बटे दो अंश दक्षिण में होती है, ठीक है। और विषुवत जो वृत्त होती है वो छियासठ एक बटे दो अंश का उत्तर में, इसीलिए उत्तर ध्रुव वृत्त और विषुवत रेखा के छियासठ एक बटे दो अंश का दक्षिण में दक्षिणी ध्रुव वृत्त बनाती है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच जो अक्षांश होते हैं उसमें सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर के, दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है, इसीलिए ये जो क्षेत्र होते हैं सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त करते हैं, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, उष्णकटिबंध। उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण ध्रुव वृत्त या क्या है, दक्षिणी ध्रुव के बीच के जो क्षेत्र होते हैं वो बहुत अधिक ठंडी होती है, इसलिए यहाँ सूर्य का जो प्रकाश है वो ज़्यादा ऊपर नहीं आ पाता, इसलिए यहाँ क्या होती है, ठंड होती है। और इसीलिए इसको हम शीत कटिबंध या शीतोष्ण कटिबंध कहते।